बहरत की वप्ट बफेट कहीं जाने वाले राकेश जुनुचुनवाला अभ हमारे वेच नहीं रहे हैं ये दुकत समाचार तड़के सुँबहा आया राकेश जुनुचुनवाला देश के दिंगज शेयर मार्केट निवेशक के तौर पर जाने जाते हैं मात्र साथ दिन पहले ही उनकी नई बिजनिस अकाशा एर की पहली उडान मुंबई से एहमदाबाद के बीच शुरू हुई थी लेकिन कौन जानता था कि ठीक साथ दिन बाद एरलाइन्स के मालिक अविस दुनिया में नहीं रहेंगे चलिए आज हम आपको राक Ск्ष जुन जुन वाला क्यूं वॉरुन बॉफिट के नाम से जाने जाते थे ये बताते हैं सबसे पहले तो आप वॉरुन बॉफिट के बारे में जान लीज़ें वॉरुन बॉफिट दुनिया के सबसे बड़े निवेशक है मात्र 11 साल की उमर में वारन बफिट ने निवेश की शुरुआत कर दी थी उनका हर एक अंदाज बड़ा ही अलग होता था चाहे निवेश करने का तरीका हो या जीवन शैली जीने का सब बड़ा ही रोचक होता था यही वज़ा है कि वारन बफिट आज अर्बो टॉलर की संपत्ती के मालिक है वारन की लोग प्रियता का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि लोग उन्हें निवेश का भगवान भी मानते हैं शेयर मार्किट और उसमें निवेश के लिए लोग उन्हें आइडियल मानते हैं उनका इन्वेस्टमेंट टिप्स आज भी लोगों को अच्छा खासा मुनाफ़ा देता है वहिना के जुन-जुन वाला भारतियों के लिए वारन बफिट थे मिडल क्लास परिवार में जन में जुन-जुन वाला भानेंस बैक्ग्राउंड से आते थे और स्टॉक मार्किट के प्रटी लंबे समय से उनका जुकाव रहा वे जब कॉलेज में पढ़ाई करते थे तब ही उन्होंने ट्रेडिंग करना शुरु कर दिया था साल 1985 में उन्होंने 5,000 रुपे से शेयर वाजार में निवेश करने की शुरुवात की थी उसके बाद उन्होंने कभी पीछे मूड कर नहीं देखा आज जुनजुनवाला चार दिशनों 9 बिलियन अमारी की डॉलर यानी करीबन 46,000 करोर पे की संपत्ति के मालिक थे विदेश के वारन बफेट और देश के बिग बुल दोनों ने बड़ी ही छूटी सी उम्रु में शेयर मार्केट में निवीश करना शुरु कर दिया था वारन बफेट साल 1942 में जब वे 11 साल के थे तब उनोंने पहली बार शेयर करीदा था उस समय वारन बफिट ने City Service Preferred के 6 शेर खरी दे थे उस वक्त एक शेर की कीमत 38 डॉलर थी वहीं राकेश जुन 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 वाला ने साल 1985 में शेर मार्केट में कदम रखा राकेश जुन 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 वाला ने 5000 रुपे से शेर मार्केट में शुरुआत की थी उनका पहला शेर टाटाटी का था जिसको उन्होंने 43 रुपे के भाव पर खरीदा था मात्र तीन महिने में उनकी कीमत 3 डुले से ज्यादा बढ़ गई यानि टाटाटी का शेर 43 रुपे से 143 रुपे पर पहुँच गया इसको बेचकर राकेश ने अपनी पहली मोटी कमाई की इसके बाद 3-4 सालों में ही राकेश ने 25-30 रुपे की कमाई कर ली थी पैसी से पैसा बनाने का तरीका उनको पता चल गया था वैसे पढ़ाई के मामले में में भी दोनों में समानता देखने को मिलती है दोनों के पास Economy और Commerce की डिगरी है Warren Buffet Columbia Business School से पढ़े हैं वहीं उनके पास Master of Science in Economics की डिगरी है राकेश जुनजुनवाला के पास Bachelor of Commerce की डिगरी है उसके साथ साथ राकेश Chartered Accountant भी ड़ा है उनके पास Institute of Chartered Accountant of India से CE की डिगरी है दोनों निवेश के भी मामले में एक जैसी सोच रखते हैं दोनों ही लंबी अबदी के निवेश की सरह देते थे उनका मानना था कि छोटी अबदी में लोगों को मुनाफ़ा कम और नुकसान ज्यादा होता है इस ते बहतर है कि लोग अपने पैसे शेर में लगा कर भूल जाए बैंक्स और दूसरी financial instruments से शेर वाजार लोगों को बहतर return देता आया है बस जरूरत है patience रखने की राकेश जुनजुनवारा मार्किट के मौसम विज्यानिक भी कही जाते हैं उनकी एक सला आज भी बड़ी famous है मौसम, मार्किट और महिलाओ के next move को कोई predict नहीं कर सकता उनकी निवेश करने की planning भी बहुत रिसाच बेस्ट होती थी वे company के fundamentals और company की performance पर खास नज़र रखते थे इसके बाद ही खुद निवेश करते थे और लोगों को निवेश के लिए प्रुप्साहिक करते थे आज जब वो हमारे बीच नहीं है तो उनकी कमी लाखो करोडों लोगों को खलेगी तेश दुनिया के लोग उनको शर्धांजली दे रहे हैं हम भी विस्तक की पूरी टीम की तरफ से उनकी शर्धांजली आर्पित करते हैं